नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस computics lab YouTube technical channel में। आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि मेरे पास एक Pen drive है, जैसा कि आप मेरे हाथ में देख सकते हैं कि ये मेरे पास Pen drive है और जब मैं इसे अपने कंप्यूटर में इंसर्ट कर रहा हूं, चाहे वो विंडोज़ 7 हो, 8 हो या 10 हो, मेरा खुद का कंप्यूटर हो या किसी दूसरे का कंप्यूटर हो, और आपको लगाते ही, जैसे हमारे केस में ये Pen drive को मैं जैसे ही कंप्यूटर में लगा रहा हूँ, चाहे लैपटॉप हो या डेस्कटॉप हो, कोई सा भी विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम हो, तो आपको एक अचानक से पॉपअप मैसेज सामने आ जाती है और कहती है access is denied. जी हाँ दोस्तों, आपका जो Pen drive है उस स्थिति में आप Pen drive को एक्सेस नहीं कर पाते हैं, ओपन नहीं कर पाते हैं। आपकी जो फाइल फोल्डर उसके अंदर सेव होती है, इंपॉर्टेंट फाइल फोल्डर, जिसे आप एक्सेस नहीं कर पाते क्योंकि ड्राइव ही जो है वो ओपन नहीं हो रही है और आपके सामने ये मैसेज आ जाती है सडनली access is denied. तो आज के इस video में मैं आपको यही टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाला हूं कि इस प्रॉब्लम को हम कैसे फिक्स करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि अगर आप हमारे computics lab YouTube technical channel को पहली बार देख रहे हैं तो computics lab YouTube technical channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस तरह की टिप्स, ट्रिक्स और ट्रबल शूटिंग वाली video मैं हमेशा अपने चैनल पे बनाते रहता हूं। साथ साथ अगर आपको Graphic Designing में इंटरेस्ट है तो आप जरूर हमारे design destination चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए। design destination चैनल पे आपको एडोबी के फोटोशॉप, प्रीमियर, आफ्टर इफेक्ट, बहुत सारे जो है ऐसे ग्राफिक इफेक्ट और design देखने को मिल सकेंगे। और साथ साथ अगर आपको कंप्यूटर कोर्स फुल ट्रेनिंग अगर आपको अचीव करने हैं फ्रॉम जीरो टू एडवांस, तो आप हमारे computics lab मास्टर क्लास को जरूर ज्वाइन कीजिए। तो चलिए आइए दोस्तों, आज के इस फटाफट के video में मैं आपको बताता हूं कि जैसे ही अगर आप Pen drive को इंसर्ट करते हैं कंप्यूटर में और access is denied वाली जो मैसेज आ जाती है वो क्यों आती है और इस प्रॉब्लम को हम लोग कैसे फिक्स करेंगे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, हमारे पास एक विंडोज 10 की मशीन है और इस विंडोज 10 के मशीन में जब आप इंसर्ट करते हैं Pen drive, तो वो Pen drive मान लीजिए ये नॉर्मली फंक्शन कर रही है, क्योंकि आमतौर पे ऐसा देखा जाता है कि जब भी हम अपने कंप्यूटर में Pen drive को इंसर्ट करते हैं तो वो नॉर्मल फंक्शन कर रही होती है और हम जो है उसे आसानी से एक्सेस कर पाते हैं। तो ये प्रॉब्लम कब आ जाती है access is denied वाली? access is denied वाली प्रॉब्लम तब आती है जब आप Pen drive को सडनली हटा लेते हैं बिना सेफली रिमूव किए हुए, इजेक्ट किए हुए। ओके, तो जब आप दोबारा से लगाएंगे तो इस तरह की प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकती है कि अचानक से आपको पॉपअप वार्निंग मिल जाए access is denied वाली, या आप एनटीएफएस परमिशन के साथ छेड़छाड़ करते हैं। वो क्या होती है एनटीएफएस परमिशन, वो मैं अभी आपको बताने वाला हूं। तो यहाँ पे देखिए दोबारा से मैंने Pen drive को इंसर्ट किया है और वो नॉर्मली जो है फंक्शन कर रही है जैसा कि होना चाहिए, है ना, कि जैसे आप Pen drive इंसर्ट करते हैं तो आपको नॉर्मली स्टेटस दिखती है कि कितनी यूज स्पेस है और कितनी फ्री स्पेस है। तो जनरली देखिए मैं इसमें प्रॉब्लम को फीड कर रहा हूँ। आपको जाने है प्रॉपर्टीज में, ड्राइव के प्रॉपर्टीज में जाने के बाद आप जनरल टैब में जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एनटीएफएस परमिशन है और एनटीएफएस जो है एक फाइल सिस्टम होती है। एनटीएफएस फाइल सिस्टम में ही आपको ये सिक्योरिटी टैब मिलेगी, फैट थर्टी टू फाइल सिस्टम में आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो अगर आप सिक्योरिटी टैब में जाकर इस प्रॉब्लम को छेड़छाड़ कर देते हैं परमिशन से रिलेटेड, जैसे कि यहाँ पे जितने भी पेन ड्राइव और हार्ड ड्राइव होते हैं, एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव और पेन ड्राइव जो यूएसबी पोर्ट पे आप यूज करते हैं, उसमें एवरी वन ग्रुप ऐड रहती है फुल कंट्रोल परमिशन के साथ। बाय डिफॉल्ट जब आप अपने पेन ड्राइव को एनटीएफएस फॉर्मेट में फॉर्मेट करते हैं फाइल सिस्टम में, तो एवरी वन ग्रुप जो है वो ऐड हो जाती है। अगर आप इस एवरी वन ग्रुप को रिमूव कर देते हैं यहाँ से, जैसा कि हमने अभी आप, आपको बताया कि अगर आप एवरी वन ग्रुप को रिमूव कर देते हैं तो यहाँ पे देखिए कि जो जी ड्राइव की स्टेटस सामने निकल के आ रही थी कि कितनी यूज स्पेस और कितनी फ्री स्पेस है, वो भी आपको नहीं दिखती है। और जब आप दोबारा से ओपन करेंगे या डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक पॉपअप मैसेज सामने आ जाती है, access is denied. जी हाँ दोस्तों, यही access is denied क्यों आई? क्योंकि आप एनटीएफएस परमिशन को छेड़छाड़ कर दिए न्यू टेक्नोलॉजी फाइल सिस्टम, और जब आप इजेक्ट करेंगे तो ये आसानी से इजेक्ट होगी, लेकिन जब आप दोबारा किसी सेम कंप्यूटर पे, इसी कंप्यूटर पे अगर आप दोबारा लगाएंगे या किसी दूसरे कंप्यूटर पे अगर आप इस पेन ड्राइव को इस्तेमाल करेंगे या किसी दूसरे डिवाइस में भी, जैसे कि मल्टीमीडिया म्यूजिक सिस्टम, टीवी या किसी other play station, gaming station वगैरह में अगर आप पेन ड्राइव को यूज करेंगे तो हो सकता है कि आपका जो पेन ड्राइव है वो स्टिल access is denied बताए और आप पेन ड्राइव का इस्तेमाल ना कर पाए, क्योंकि जो एनटीएफएस परमिशन होती है वो एवरी वन ग्रुप के साथ फुल कंट्रोल के साथ अलाउ रहती है और वो कैरी फॉरवर्ड होती रहती है एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में भी या एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में भी। अगर आप उसको फुल डिनाई परमिशन दिए हुए हैं या रिमूव किए हुए हैं तो वो कैरी फॉरवर्ड होगी परमिशन और किसी भी डिवाइस पे आपको access is denied देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पे सिंपली ड्राइव के प्रॉपर्टीज में जाने के बाद आपको जाने थे सिक्योरिटी टैब में और सिक्योरिटी टैब में ऐड करने हैं एवरी वन ग्रुप को। एडवांस फाइंड नाउ पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एवरी वन ग्रुप को ऐड करने हैं। जी हाँ दोस्तों, ये जो एवरी वन ग्रुप होती है ये हर कंप्यूटर पे बाय डिफॉल्ट विंडोज के द्वारा बनी हुई होती है। ये एवरी वन ग्रुप किसी हमारे जैसे हमारे केस में इसी कंप्यूटर पे बनी हुई नहीं है, बल्कि ये हर कंप्यूटर पे आपको विंडोज में एवरी वन ग्रुप देखने को मिल जाती है। और इस एवरी वन ग्रुप में आप जब फुल कंट्रोल का परमिशन देंगे, जैसे कि मोबाइल में भी आप कोई ऐप का इस्तेमाल करते हैं और वो ऐप जो है आपसे अलाउ और डिनाई एक्सेस मांग रही होती है, तो आप वहाँ पे जनरली अलाउ पे क्लिक करते हैं ताकि आपका जो ऐप है वो मोबाइल के माइक, कैमरा, गैलरी को एक्सेस कर सके। तो सेम कॉन्सेप्ट अप्लाई होती है पेन ड्राइव में। जब आप पेन ड्राइव इंसर्ट करते हैं तो आप परमिशन देते हैं एवरी वन ग्रुप को कि भाई आप जो है पेन ड्राइव का इस्तेमाल कर सके, राइट कर सके, उसके ऊपर उसको एक्सेस कर सके, रीड कर सके। तो इसीलिए आप एवरी वन ग्रुप को ऐड करते हैं फुल कंट्रोल परमिशन के साथ, अलाउ करते हैं, डिनाई नहीं। डिनाई का मतलब हो जाएगा कि आप जो है रिस्ट्रिक्ट मिलेगी आपको, access is denied फिर से आ जाएगी। तो आपको अलाउ देने हैं फुल कंट्रोल के साथ। जैसे ही आप ओके पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो पेन ड्राइव की स्टेटस थी वो फिर से आपको देखने को मिल गई, कितनी यूज स्पेस है और कितनी फ्री स्पेस है। ड्राइव को आप ओपन कर पाएंगे, उसके अंदर जो भी जो है आपको फाइल फोल्डर ओपन करने हैं तो आप वो ओपन कर पाएंगे। जब आप प्रॉपर्टीज में जाएंगे तो दोबारा से आपको N T F S file system जहाँ पे पहले नहीं रीड हो रही थी और अब वो रीड हो रही है, और वो आपको जनरल टैब में देखने को मिल भी जाएगी कि जो फाइल सिस्टम है वो एन टी एफ एस है। और दोबारा से जब आप इजेक्ट करेंगे और ये ट्राई करेंगे, चेक करेंगे कि क्या वाकई में दोबारा से अगर हम इंसर्ट करते हैं पेन ड्राइव को तो क्या वो फिर से access is denied तो नहीं आ रही है। तो जब आप दोबारा से इंसर्ट करेंगे सेम कंप्यूटर पर किसी दूसरे कंप्यूटर पर तो फिर से वो नॉर्मली फंक्शन कर रही होती है, क्योंकि आपने यहाँ पे परमिशन अलाउ कर दिया एवरीवन ग्रुप के साथ फुल कंट्रोल को। ओके, तो यहाँ पे ध्यान रखें कि अगर आप एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव या एक्सटर्नल Pen drive अगर आप यूज कर रहे हैं तो हमेशा प्रॉपर्टीज में एन टी एफ एस सिक्योरिटी में एवरी वन ग्रुप को फुल कंट्रोल का परमिशन देकर जरूर रखें, क्योंकि ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होती है। रिमूवेबल डिस्क जितनी भी होती है, यूएसबी Pen drive हो या हार्ड ड्राइव हो, आपको वहां पे एनटीएफएस सिक्योरिटी परमिशन में बस एक ग्रुप, एवरी वन ग्रुप को जरूर ऐड करके रखें, ताकि आप जो है किसी भी डिवाइस पे फुल कंट्रोल के साथ आपको वो Pen drive अलाउ एक्सेस मिल सके। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व करने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमारे इस फ्लैश किए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं, जहां से मैं आपको पूरी तरह से कोशिश करूंगा कि आपके Pen drive या हार्ड ड्राइव में अगर इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है access is denied वाली, तो मैं पूरी तरह से कोशिश करूंगा कि उसको सॉल्व आउट करने का। ओके, तो आशा करता हूं दोस्तों इस तरह के टिप्स, ट्रिक्स और ट्रबल शूटिंग वाली वीडियोज को देखने में आपको मजा आ रहा होगा। और इस तरह की टिप्स और ट्रिक्स से रिलेटेड या कंप्यूटर ट्रबल शूटिंग से रिलेटेड अगर आप और भी वीडियो को एक्साइट करना चाहते हैं और भी वीडियो को एनर्जाइज करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो आप हमारे computics lab YouTube technical channel को जरूर सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए thank you so much for watching this video.